नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अफियर्स क्लाउड में तो दोस्तों भारत का प्लान है 110 किलो न्यूटन के फाइटर जेट इंजन को बनाना और भारत इस इंजन का इस्तेमाल M का फाइटर जेट और TESAS MK2 फाइटर जेट में करेगा और ये इंजन नेक्स जनरेशन का इंजन होगा और DRDO ने ये कह दिया है कि कांट्रेक्ट के 3 से 4 सालों बाद इस इंजन की फैचल्टी सुरू हो जाएगी तो चलिए दोस्तों बिना आपका समय बरबात किये वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तों ये जो 110 किलो न्यूटन वाला इंजन DRDO बना रहा है वा इंजन बिटन के रोल्स रॉयल EJ200 से ज़्यादा पावरफूल इंजन होगा और इतना ही नहीं इस इंजन के तयार होते ही DRDO एक 130 किलो न्यूटन का इंजन भी बना कर तयार करेगा और अभी हाली में एक एनौल वेबिनार हुआ है और ये वेबिनार गैस टर्बाइन इंजन पर आधारित था और इसी वेबिनार में GTRE यानि की गैस टर्बाइन रिसर्च इस्टेबिलिस्मेंट और DRDO ने अपने प्लांस के बारे में खुलासा किया है और इसका मतलब साफ है कि भारत एक 110 किलो न्यूटन के इंजन को बनाएगा और DRDO का मानना है कि इस इंजन का ड्राइ थ्रस्ट होगा वह 72 किलो न्यूटन के आसपास का होगा और इसका वेट थ्रस्ट 110 किलो न्यूटन का होगा और आपको बता दूँ DRDO यहीं तक नहीं रुकने वाला DRDO इस इंजन को डेवलप्ट करने के बाद एक 130 किलो न्यूटन के इंजन को भी बनाएगा और यह 130 किलो न्यूटन वाला इंजन एक 6 जनरेशन वाला इंजन होगा और यह इंजन भारत के 6 जनरेशन फाइटर जेट फूफा में लगाया जाएगा और आप लोगों को फूफा यानि की फ्यूचिरिस्टिक अन्मैंड फाइटर एरक्राप्ट के बारे में पता ही होगा और जिन्हें भारत के इस फाइटर जेट के बारे में कुछ भी नहीं पता वो डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक से वीडियो को देख सकते हैं और मैंने आप लोगों को बताया भी था की डियार डियो कानपुर में इस सिक्स जनरेशन फाइटर जेट यानि की फूफा पर कारे भी स्टार्ट कर चुका है और इसके अलाव भारत एक मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एर क्राफ्ट को भी बनाएगा जैसे की C-130J हरकुलिस और IL-78 और इन मिलिटरी एर क्राफ्ट में 72.5 किलो न्यूटन के थ्रस्ट वाले इंजन को लगाया जाएगा और आपको बता दू भारत का या 110 किलो न्यूटन वाला इंजन ब्रिटन के रोल्स रॉयल के EJ200 से ज़्यादा बढ़िया है और ब्रिटन इस इंजन का इस्तेमाल अपने एरो फाइटर टाइफून में भी करता है जो लगबग राफेल के बराबर का फाइटर जेट माना ज आता है और इसी प्रोजेक्ट के लिए 28 एकर जमीन को भी सैंक्षन किया गया है और इसी ये 28 एकर जमीन में एक नई फैसल्टी का भी निरमाड किया जाएगा जो इस इंजन के टेस्ट में इस्तेमाल होगी और DRD ओने कहा है कि कांटरेक्ट साइन होने के 3-4 सालों में ये फ उसका क्या हुआ तो आप लोगं को बता दूँ कि कावेरी इंजन पर टेस्टिंग चल रही है और कावेरी इंजन में जितनी भी खामिया थी सभी को सुधार लिया गया है और इसका विल्टीट्यूड टेस्टिंग रसिया के अंदर जल्द ही की जाएगी और इसके लावा इस इस फ्लाइंग टेस्ट में काम्याब हो जाएगा उसके बाद भारत इसका इस्तेमाल आवरा UCAB में करने लगेगा अब आप लोग का क्या कहना है भारत के स्काविर इंजन पर कमेंट में जरू बताया और लाइक सेर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरू दबाएं ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं सब भी वीडियो आप तक पहुंचे धन्यवाद